देखो ये क्वेश्चन करते हैं हम लोग। The maximum area of rectangle whose sides pass through the angular points of a given rectangle of sides A and B. देखो जैसे एक रेक्टेंगल गिवन है और इस रेक्टेंगल की साइड्स क्या है बोलो, ए और बी है, ठीक। एक रेक्टेंगल गिवन है, उसकी साइड्स क्या है बोलो, ए और बी। अब दो क्या करा है, the maximum area of rectangle whose sides pass through the angular points of. देखो अब एक और रेक्टेंगल है जिसकी साइड्स इसके एंगुलर पॉइंट से पास होती हैं, ऐसे करके देखो ये, देखो ये, ये भी एक रेक्टेंगल है, इसके चारों एंगल 90 90 के हैं। देखो ये भी एक रेक्टेंगल है और इस रेक्टेंगल की जो साइड्स हैं, देखो maximum area of rectangle whose sides pass through the angular points of a given rectangle of sides A and B. देखो एक गिवन रेक्टेंगल है sides A and B, एक और रेक्टेंगल है जिसकी साइड्स इसके एंगुलर पॉइंट से पास होती हैं, है ना। इसकी जो साइड्स हैं देखो इसके एंगुलर पॉइंट से पास होती हैं, तो जो बाहर वाला रेक्टेंगल है हमें उसका मैक्सिमम एरिया चाहिए। देखो जो बाहर वाला रेक्टेंगल है मान लो पी क्यू आर एस, हमें इस रेक्टेंगल का मैक्सिमम एरिया चाहिए। देखो एक काम करते हैं, जैसे इस एंगल को थीटा मान लेते हैं, ठीक। तो देखो ये 90 है और ये क्या हो जाएगा बोलो, इन तीनों का सम 180 होगा, तो इसको कह सकते हैं 90 माइनस थीटा। अच्छा देखो ये भी 90 है, ये पूरा 180 होगा तो इसको थीटा कह सकते हैं। फिर देखो ये 90 है तो ये हो जाएगा 90 माइनस थीटा, ये 90 है इसको थीटा कह सकते हैं। ध्यान दो, देखो अब जैसे क्या होगा, देखो हमें बाहर वाले रेक्टेंगल का एरिया चाहिए। देखो ध्यान दो, जैसे इस triangle का एरिया निकालें, देखो जैसे ये थीटा है, ये हाइपोटेनियस है, तो देखो ये क्या हो गया, ये हो गया ए कॉस थीटा, और ये क्या हो गया, ये हो गया ए साइन थीटा। क्योंकि देखो अगर ये ए है, ये थीटा है, ये एंगल 90 है, तो कॉस थीटा बराबर क्या होगा, बेस अपॉन हाइपोटेनियस, तो बेस आ जाएगा। साइन थीटा बराबर क्या होगा, परपेंडिकुलर अपॉन हाइपोटेनियस, तो परपेंडिकुलर हो जाएगा। इसी प्रकार देखो यहां पर भी ये बी है, ठीक है, ये थीटा है, तो इसको लिख सकते हैं बी कॉस थीटा, और देखो इसको लिख सकते हैं बी साइन थीटा।
ठीक, इसी प्रकार देखो ये भी ए होगा, ये एंगल 90 है तो ये हो जाएगा ए कॉस थीटा और ये क्या हो जाएगा ए साइन थीटा। इसी प्रकार देखो ये डिस्टेंस बी है, ठीक, ये थीटा है, ये 90 है, ये हुआ 90 माइनस थीटा, ये भी थीटा होगा। ठीक, देखो ये बी है तो ये क्या हो जाएगा बोलो बी कॉस थीटा और ये क्या हो जाएगा बोलो बी साइन थीटा। ठीक, ऐसे करके देखो यहां पर होगा। अब देखो जैसे इस triangle का एरिया निकालो, इसका एरिया क्या होगा बोलो हाफ, देखो ये बेस ए कॉस थीटा और देखो ये हाइट ए साइन थीटा, ये देखो इसका एरिया हो गया हाफ बेस इंटू हाइट। अच्छा इसका एरिया निकालोगे तो देखो ये बेस ए कॉस थीटा और ये ए साइन थीटा, इसका भी देखो एरिया यही आएगा। इसी प्रकार देखो इस triangle का एरिया निकालो तो हाफ, देखो ये बेस बी कॉस थीटा और देखो ये हाइट क्या हो गया बोलो बी साइन थीटा, देखो ये ऐसे। ठीक, इसी प्रकार देखो इसका भी एरिया निकालोगे वो भी यही आएगा। तो इसका एरिया इसका एरिया देखो सेम होगा और इसका एरिया इसका एरिया सेम होगा। तो देखो जो ये बाहर वाले ट्रायंगल्स बन रहे हैं, ये चारों ट्रायंगल्स, इनका एरिया क्या हुआ, देखो इसका एरिया निकाला तो one by two A cos theta और ए साइन थीटा, और इसका भी यही है तो इसी को डबल कर दिया, प्लस इसका देखो एरिया निकाला क्या है देखो one by two B cos theta और देखो बी साइन थीटा, और इसका भी एरिया यही है तो इसको भी हमने देखो डबल कर दिया। ठीक, तो ये देखो चारों ट्रायंगल्स के एरिया आ गए। इसका एरिया लिखा A cos theta A sine theta, तो one by two A cos theta A sine theta. इसका एरिया लिखा देखो ये क्या है बी कॉस थीटा, ये क्या है बोलो बी साइन थीटा, तो इसका एरिया क्या हुआ वन बाई टू बेस मतलब बी कॉस थीटा, हाइट मतलब बी साइन थीटा। तो इसका एरिया लिखा, इसको डबल कर दिया क्योंकि इन दोनों का सेम है। इसका एरिया लिखा, इसको डबल कर दिया, इन दोनों का सेम है, ये एरिया आया। और देखो प्लस जो बीच का रेक्टेंगल है उसका एरिया क्या हो गया ए बी, ये पूरे का टोटल एरिया हो गया। ये इस पूरे बड़े वाले रेक्टेंगल का देखो टोटल एरिया आ गया। ध्यान दो, इन चारों का एरिया लिया और प्लस रेक्टेंगल का एरिया, दोनों को ऐड कर दिया तो टोटल एरिया आ गया। अब इस एरिया को मैक्सिमाइज करना है जिसमें अकेला वेरिएबल थीटा है। देखो क्या होगा, टू से टू कैंसिल, टू से टू कैंसिल, देखो ये क्या हुआ ये हो गया A square cos theta sine theta plus देखो ये क्या हो गया B square cos theta sine theta और प्लस क्या हो गया ए बी। अब देखो यहां से ए क्या हुआ, कॉस थीटा साइन थीटा को कॉमन ले लिया, देखो ये हो जाएगा A square plus B square plus A B. अब देखो एक काम करें, ये एरिया है, ठीक, एक काम करें देखो कॉस साइन कॉस साइन दोनों में कॉमन, देखो इसको टू से कर दें मल्टीप्लाई, टू से कर दें डिवाइड। देखो ये क्या हो गया, ये हो गया one by two A square plus B square, इसको लिख सकते हैं साइन टू थीटा और प्लस देखो ये ए बी। हमें एरिया की मैक्सिमम वैल्यू चाहिए, पूरे वाले एरिया का मैक्सिमम चाहिए, तो क्या होगा, साइन की वैल्यू क्या पुट कर देंगे वन, एरिया मैक्सिमम कब होगा साइन वन, तो one by two A square plus B square plus A B, ठीक, ऐसे देखो आ गया। इसको सिंप्लीफाई करें, A square plus B square plus two A B by two, देखो ये हो गया ए प्लस बी का होल स्क्वायर बाई टू, यही हमारे क्वेश्चन का आंसर आ गया। देखो यही एरिया की मैक्सिमम वैल्यू देखो आ गई, ए प्लस बी का होल स्क्वायर बाई टू, है ना, क्योंकि देखो ये थीटा के टर्म में था, साइन की मैक्सिमम वैल्यू क्या होती है वन, तो इसकी जगह वन ले लिया। देखो पूरे एरिया की maximum value one by two A square plus B square plus A B, two LCM आ गया। देखो ये आ गया क्या, ए प्लस बी का होल स्क्वायर बाई टू, यही अपने क्वेश्चन का फाइनल आंसर आ गया, है ना। क्योंकि देखो हमें मैक्सिमम एरिया चाहिए था, मैक्सिमम एरिया, और साइन टू थीटा वन है, तो मतलब टू थीटा बराबर नाइन्टी, तो थीटा बराबर क्या हो गया फोर्टी फाइव, थीटा भी यहां से आ गया अगर निकालना हो तो, जरूरत नहीं है, एरिया मैक्सिमम चाहिए था, एरिया की देखो मैक्सिमम वैल्यू ये आ गई। अच्छा क्वेश्चन है काफी, लिखो सब बच्चे ध्यान से इसको।